यह सीन देखो आप कितना प्यारा नजारा है जैसे मैंने सोचा था कि मैं पहुंच जाओंगा साड़े साथ के करी अंधेरे में राइड नहीं करनी है मुझे हेलो एन वेलकम टू मैं न्यू व्लॉग और नवंबर के बाद लास्ट यर 2021 के बाद अभी जो है मैं यह अपना नया व्लॉग शूट कर रहा हूं क्योंकि नवंबर के बाद मैंने जो है कुछ कारणों की वजय से व्लॉगिंग करना बंद कर दी थी जो कि मुझे रियलाइज हुआ कि इड वाज बाद डिसीजन और उसके कुछ कारण भी थे नवंबर में गया था अक्टूबर नवंबर में गया था रामेश्रम रामेश्रम फैमली ट्रिप पे गया था मैं उसके बाद जो है मैं घर आ गया क्योंकि उस टाइम पर मैं चेननाई से काम कर रहा था और अब मैं जो है जा रहा हूं एक लॉंग बाइक राइड पर दमों से लेकर के चिननाई तक दमों से लेके चिननाई जो कि अराउंड 1500 किलो मीटर दूर है 1500 it's gonna be a long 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 trip और और it's gonna be a bike trip और मैं बाइक से जा रहा हूँ तो मेरा प्लान ये है कि जो है यहां से दमों से लेकर के पहले मैं जाओंगा नागपुर और नागपुर से जो है मैं जाओंगा हैदराबाद और हैदराबाद से फिर चिन नही तो अराउंड 1500 किलो मेटर मुझे ट्रैवल करना है यहां इतनी लंबी ट्रैप अपने लाइक में कमी और एक्साइड़ भी हूं बहुताद है एक्साइड भी हूं क्योंकि इस गॉन अप्लीटली न्यू राइड न्यू प्लेस न्यू रोड्स और इस गॉन अँए फन तो मेरा पूरा साड़ू एड़ी है आम गॉन आट शो on a wonderful journey on a long journey और I'm also ready so I'm gonna show you guys around और अब मैं जो है vlogs, मेरे जो vlogs होंगे वो regular होने वाले हैं I'm really sorry that I was not continuous but I'm gonna be now और आपको दिखाऊँगा नही नही जगा, नही नही प्लेस so stay with me here लोगो, स्वागत है मेरी ये पहली ट्रिप में और मुझे खुद नहीं बता कि मैं कैसे ही करने वाला हूँ क्योंकि इससे पहले मैं आज तक इतनी लंबी ट्रिप और इतनी लंबी जरनी कभी नहीं किया बट आप I'm excited मैं सच में बहुत excited हूँ कि यह जो experience है that is gonna be a very nice experience for me तो मेरा प्लान ये है कि यहां से पहले में जाओंगे जबलपूर जबलपूर में मुझे थोड़ा सा काम है खीकर उसको finish करने के बात फिर जो है मैं निकलूंगा नापकूर के लिए तो यहां से जबलपूर जो है वो है आराउंड 90 किलो मेटर्स और फिर जबलपूर से जो है नापकूर दाट इस गूइंग तो बी अराउंड 280 किलो मेटर्स फिर जो है मेरा आज की जो राइडिंग होने वाली है वह आराउंड 400 किलो मेटर्स क्योंकि मुझे जबलपूर में भी कुछ है काम है तो मैं अदर धर घूंगा तो आराउंड 400 क्लो मेटर्स आज मुझे राइड करना है तो है टाइम हो रहा है अराउंड साड़े ग्यारा और लेट सी कि जबलपूर मेरा जो डारगेट है कि मैं जबलपूर आराउंड एक घंटे या तेड़ घंटे में पहुंचू फिर उसके बाद अराउंड एक डिड़ बजे तक जो है नागपूर के लिए निकलते हैं तो चलते हैं एज्जुआ करते हैं राइट मुझे पता है कि जब मैं यहां से जाओंगा तो पांच साथ दिन मुझे बहुत खराब लगने वाला है कोई नहीं चलते हैं हम गूमते हैं दिखाते हैं आपको कुछ नए नए प्लेस अभी तो जो है आम अन देवे टू जबल पर चलो यहां से वीडियो एंड बाइक दोनों की स्पीड बढ़ाते हैं और बहुंचते हैं जबल पर मुझे यहां से लोटी हैं दोंटे हैं इंड अन्हां से अज़ाँ से बीडियों कि एंड बीडियों है टायं मैं कुछ आख बड़के गहां सानिया प्लेश तो स्भाप्ट मैं से जज़ाऊ झाटें थिए दो जबलेगों आटें एंवड़को यहां से और दो अत्यग्स झाल झाल जबालपुर में जो भी मुझे काम थे उनसे में खुरसब हो गया हूँ और मैं जबालपुर मर्च गया था तकरीब बन एक वजे और अभी बज रहे हैं आराउंड थ्री ओक्लाप मेरे बाइक के गाड़ी पर मत जाना वो 30-40 मिट लेट है तो अभी मुझे यहां से पकड़ना है नागपुर हाईवे जैसा मैंने बताया था कि नागपुर जबालपुर से जो है 275 किलो मेटर है और तीन के करीब हो रहे हैं अब मुझे लगता है कि मैं जो है साथ साड़े साथ के उपर ही हो जाएंगी क्योंकि 275 किलो मेटर रुकावर करना ठीक है इन वन गो इस नाट इस नाट एज़ी मैं चाहता हूं कि कि डिन ढलने के बाद मैं ज्यादा राइड नी करूँ क्योंकि मेरा मैन मॉटो जो था आज राइड करने का मैं सोच रहा था कि जब नागपुर में 6 बजे के पहले-पहले पहुंच दो लेकिन अफॉर्शनेटली मुझे थोड़ा सा काम था इदर वो थोड़ा जो है वह ज कि यहां से दुझे के वोैसारि नागपुर निकल जाऊं लेकिन सही को पाया मैं जाता हूं कि जैसे ही अदेरा हो मैं अपनी उसके पहले मैं अपनी डिस्क्रेशन करहा हूंzahl चाहे मैं नागपुर जा रहा हूँ है यह एदराबाद यह चे sickness तो आज तो वैसे ही लेट हो गया और चलो कोई नहीं लेट हो गया फिर भी चलते हैं मैं सोच रहा था कि जबलपुर में जल्दी पहुंचके और जबलपुर का जो काम है वो जल्दी फिनिश करके बरगी बांथ जाऊंगा लेकिन अब पॉसिबल नहीं है क्योंकि मुझे जो लेट है और मैंने चाहा रहा था कि इतना लेट हो लेकिन अब क्या गब कुछ चीज़ें जो है वो मुझे करनी दी तो उसमें डाइम लग गया अब ही जो है बरगी का तो प्लान कंप्लीटली कैंसल है नेक्स टाइम जब कभी मैं जबलपुर आऊँगा जब मैं धर पर आऊँगा तब जाऊँगा क्योंकि लास्ट ताइम जब मैं जब आया था तो मैं गया था बेडागार्ड अगर जब अब आपको एक नैचरल वो जहरना ऐसा है जब नीचे गिरता है ना पानी तो ऐसे धुआ सा उठता है इसलिए उसके धुआधार भी बलते तो आप जा सकते हैं उदर जब कभी भी आप जबलपुर आए क्योंकि लोग सबसे ज़्यादा जो भी जबलपुर आसपास के लाके से जो भी लोग वो तो है एक बेड़ा घाट या धुमाधात और दूसरी दूसरी जो दूसरा जो डेस्टिनीशन है वो है अबर की बांद तो इन दो प्लेसेस पर आप जा सकते हैं जब मैं बेड़ा घाट गया था तो वहां पर वो केबल कार भी अवेलिबल है तो आप उपर से ही फूरा आप ले सकते हैं और जो कि बहुत प्यारा बहुत प्यारा ब्लेस है लवली प्लेस तो मैं तो अभी सोच रहा हूं कि जितने जल्दी से जल्दी हो सके इधर से निकलूं हाइवे पर लगूं क्योंकि ट्राफिक में जितना टाइम खराब होता है से डी के अंदर जो है आप स्पीड करते ओ तो बहुत टाइम खराब होता है तो मैं चाहता हूं कि जल्द से जल्द जो है आफ हाइवे पर पहूंचूं और उसके बाद जो है अपनी बाइक स्पीड आप करो कि और जितने से जल्दी हो सके मैं अगर से जल्दी निकला होता अगर में घर से जल्दी निकला होता मैंने प्लान तो यह किया था कि तक्रीब अगर शाड़े आठ नौ बजे के करीब निकलूंगा और उसके बाद जो है 11.50 बजे तक इधर जबलपुर और उसके बाद 12.30 के करीब जबलपुर से निकलते हुए परगी बान्ध घुमते हुए और मैं जाऊंगा निकलूंगा नागपुर के लिए और नागपुर का जो मेरा ठारगेट था ता अधर करीबन साड़े पाँच बजे का प्लिकेंड अब क्या गए लेट हो गए तो हो गए अब ही खोड़ी सी राहत मिली है सिटी से निकल गया हूं और अभी लगा हूं मैं हाइवे यह है नाकपुर जबलपुर नाकपुर हाईवे और अब मुझे जो है यहां से कंटिनुवसली राइडिंग करनी है नाकपुर तक हमें ऐसा लगता है कि हम नभे या सौकी स्पीड एक सुदस की स्पीड में जो है राइडिंग करके हम इतनी डिस्टेंस इतने टाइम में कवर कर लेंगे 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 इस नौट दाट इजी क्योंकि जब राइडिंग करने की बात आती है तब पता चलता है कि क्या क्या दिक्कत है फेस करनी होती है अभी जो टाइम हो रहा है वह हो रहा है तकरीबं 345 के करीब और अभी जो है मैं मुझे नाकपुर पहुंचने के लिए 222 या 220 किलोमीटर और कवर करने हैं यहां से तो आम रीचिंग टूमा धूमा से जो ह है मैं जाओंगा लखनादोन लखनादोन के बाद जो है सिवनी सिवनी के बाद सिवनी के बाद का जो रास्ता है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि वहां पर जो नेशनल पार्क है पैंच नेशनल पार्क वो लग जाता है जो कि आधा मध्यपरदेश में आता है और आ नाफ्पूर तो मेरा टार्गेट है वो साड़े साथ के करीब तक पहुछ जाओं लेकिन मैं ये भी चाहता हूं कि जो जंगली एरिया है जो नैशनल पार्क वाला जो एरिया है वह मैं दिंधलने के पहले जो है कवर कर लूँ यह सीम देखो आप कितना प्यारा नजारा है यह पहाड़ी इलाका है और तक्रीबन बज रहे हैं चार बाइक की घड़ी के हिसाब से और अभी भी मुझे जो है 200 किलो मीटर कवर करने हैं तो मैं रीचिंग तु धूमा उसके बाद जाएंगे लखना दौन जो कि आराउंड धूमा से 20-22 किलो मीटर है यहां से धूमा तक यह जो है जंगली इलाका है पहाड़ी इलाका है और बहुत सारे ब्लाइंड मोड्स हैं तो मैं जो है एकदम दीरे-दीरे चल रहा हूं सेफली क्योंकि ऐसे इलाकों में मुझे ज्यादा रैश राइडिंग नहीं करनी है दीरे-दीरे चलना है और सेफ पह करके रखता है वह नागपुर की जो इनीशल बॉर्डर है वहां तक का है इसमें आराउंड 91 किलो मीटर दिखा रहा है लेकिन एक्च्वल जो है वह सिटी तक जाने में हमें आराउंड 110 किलो मीटर तक लग जाएंगे तो शाम के बज़ गए है यहां से जो है नैशनल पार् जो है कि मैं सूरज धलने से पहले पहले तक जो नैशनल पार्क का एरिया है वह क्रॉस कर दूँ बट ऐसा नहीं हो पाया जैसा मैंने सोचा था आगे हम जो है हम ऐसा सोचते हैं कि लिए 100 किलो मीटर या फिर जो 110 की स्पीट में जो है हम दो घंटे में कहीं कहीं हो जाएंग जो है हमें फेस करनी हो तो यहां से खवासा जो है वह 27 नाकपूर 104 हैदरबाद 592 किलो मीटर है और यह मेरे आजू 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 आप बैरिकेटिंग देख रहे हो यह जो इलाका है अब यह हो गया है जहां से पैंच नैशनल पार्क स्टार्ट यहां से पैंच अगे तक जो है मदपरदेश की बॉर्डर है वहां से मदपरदेश की बॉर्डर खताम हो जाएगी महरास्ट की बॉर्डर चालू हो जाएगी और क्योंकि पैंच जो नैशनल पार्क है वह आधा आता है मदपरदेश में और आधा आता है महरास्ट में तो मुझे जो है तकर दिस्पेच नेशनल पार्क और जिस प्रकार से यह बैरिकेटिंग स्टार्ट की है नौने यह मुझे लगता इसलिए की है ताकि जंगली जानवर जो है रोट पहनी आए तकरीवन हो रहे हैं चैबीस और शाम एकदम हो चुकी है दिन कम्पलीटी ड़ल चुका है मुझे लगता है पांच या दस मिट के बाद जो यह जाला दिखाई दे रहा है यह भी खतम हो जाएगा और अभी भी मैं राइट कर रहा हूं पैंच नेशनल पार्क के अंदर यह जो यह जो इलाका है थोड़ा सा डर आउना इलाका है और मैं चाह रहा हूं कि जतने जल्दी स जल्दी हो सके खत्म हो जाए और यह जो इलाका है यह मत्रदेश की सीमा में आता है और ऐसे मतलब इतने सारे ब्लाइंड मोड्स हैं जितना आप स्लोली जा सको उतना ज्यादा स्लोली जाओ क्योंकि यह छोटे-छोटे ब्रेकर्स भी हैं जो कि मेरी राइट को बंपी बना तो मैं चा रहा हूं कि यह जो डरावना इलाका है जितने जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए उतना सही है क्योंकि यहां पर राइट करना मुझे तो बहुत भी डरावना और अंसेफ लग रहा है और यह जो मैंने आपको बताया कि जो बैरिकेटिंग की गई है यह इसलिए की लेगर लाइन से लेके सारे जो कुकार जानवर होते हैं सारे अवेलेबल फेंच नेस्ट अपार्ट में और मैं चा रहा हूं कि यह रोड कब खत्म हो क्योंकि मैं सच में फ्रस्टेट हो चुका हूं 50 किलो मीटर तक ऐसे रोड पर चलना इस इस रेली वरी डिफिकल्ट अनकॉंफरीटेबल जंगल एक्तम घना हो रखा है और मतलब अच्छा भी लग रहा है ऑन दी अधर हैंडर भी लग रहा है तोड़ा सा क्योंकि इतना बड़ा रोड नहीं इतना चोड़ा रोड नहीं है ठीक है और ऊपर से जो है यसी बेरीगेटिंग देखके ऐसा लग र राइड कर रहा हूं और नजारा भी बहुत प्यारा है ठंडी हवाएं आ रही है वैसा ही ठंड का मौसा में तो और उसके ऊपर जो है पहाड़ियां जंगल इलाका है तो प्यारा लेकिन मैं चाह रहा हूं कि जल्दी से जल्दी हो सके यह रोड खतम हो जाए क्योंकि मैं चाहत हुआ कि आड़े इस तुछ मोज से तुछ में हो जाएं जंगली इलाका खत्म ही हुआ लेकिन यह बैरिकेटिंग वाला रोड जो है वह खत्म हो गया है क्योंकि मुझे साजीव सा लग रहा था तो यह यह रोड एसा है की खत्म हो गया अभी ओपन रोड में राइड कर रहा हूं ये थोड़ा मुझे अच्छा लग रहा है अभी भी मुझे 80-85 किलोमीटर कवर करना है यहां से बज़ रहे हैं तब तक्रीबन साड़े च्छे पूरा अंधेरा हो गया है और बज़ रहे हैं तक्रीबन आठ जैसा मैंने सोचा था कि मैं पहुंच जाओंगा साड़े साथ के करी अंधेरे में राइड नहीं करनी है मुझे डाक होने से शाम होने से पहले जो है मुझे नागपुर पहुंच रहा है लेकिन ऐसा कुछ भी नह हो पाया है तो ऐसा नहीं है कि जैसा हम प्लान बनाते हैं ऐसा हो बट कोई नहीं एक अच्छी चीज यह है कि आम जस्ट नेरिंग टू नागपुर हां से ज्यादा दूर नहीं है तकरीबन 25 किलो मीटर जे बस यह है यह जो टाइम है जो पीक टाइम है और पीक टाइम के डि राइडिंग करने में 12 वजने वाली है आम शूर अबाउट दैट क्योंकि बहुत ट्रैफिक होगा और ट्रैफिक में जब आप तकरीबन 5 किलो मीटर भी अंदर जाते हो ना तो आपको आदा गंटा तो लगी जाता है तो मुझे जादा अंदर नहीं जाना है सिटी के मुझ जो है थोड़ा सा अंदर जाना है मेरी होटल तक उसके बाद जो है मैं उदर इस्टे करने वाला हूँ तो अच्छी चीज यह है कि मैं बिलकुल नाकपुर की बॉर्डर लगने वाला हूँ आठ बज़ रहे हैं तकरीबन सब्सक्राइब जो है नाकपुर के आउट्सकर्ट मैं टाच हो चुका हूँ मैं यह नाकपुर का आउटर एरिया है अभी बज़ रहे हैं तकरीबन साड़े आठ और मुझे यहां से जो है होटल पहुंचने में तकरीबन आदा गंटा तो लग जाएगा मैं बागे में बहुत थक्या हूँ मुझे लग रहा था जब मैं घर से निकला था कि कोई नहीं 200 जवलपुर से 275 किलोमीटर है इसली कवर कर लूगा लेकिन ऐसा नहीं है इतना इसी नहीं होता है सच मैं मैं मतलब किसी के लिए डिफिकल्ट नहीं बनाना चाहता हूं कि रा जा रहे हैं अकर आपने 80-90 किलोमीटर कहीं राइड करी है तो आपको लगेगा खिया नहीं यहां 400 किलोमीटर है हम तो ऐसा ही कवर कर लेंगे बट इस नाट डाट सिंपल तो मुझे ऐसा लग रहा था कि इसी बट थकान हुई है मुझे बैक पेन हो रहा है और मेरे बट्स जो है एकदम जल रहे हैं लेकिन यह रिलीफ हो गया है अभी कि मैं नाक पर पहुंच गया हूं सेफली जो है बड़ी मशक्कतों के बाद तो यहां से मुझे होटल पहुंचने में तकरीबन जो है आदा घंटा तो लग जाएगा क्योंकि अभी भी 10 किलोमीटर अभी यह ची सिटी में डेफिनेटली डेगोना भी अट्राफिक तो थंड नहीं है विल्कुल अमेला उतनी जादा नहीं है थोड़ी बहुत है थंड लेकिन उतनी नहीं है जितनी जबलपुर और दमों में थी आउट्सकर्ट्स को जो है क्रास करके सिटी के अंदर आगे हूं और ट्राफिक उतना खास नहीं है मतलब उतना ज्यादा नहीं है लेकिन है कि यह जो है टाइम लगा देगा मुझे कहां तक पहुंचने में होटल तक पहुंचने में मेरे पैरों की हालत बहुत कराब हो रखी है मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं मैं दस मेट रुख के पहले पैर सीधे कर लूँ और थोड़ा सा खाड़ा हो जाओ या बैठ जाओ लेक लेकिन मुझे टाइम खाराब नहीं करना एदर जबना भी आ रहा है होटल पहुंचके करूंगा अभी मैंने जब जबलपर से निकला था उसके बाद से मैंने कुछ खाया पिया नहीं है क्योंकि राइट कर रहा था तो भूक ही नहीं लगी सबसे पहले होटल जाके एकदम नहाओंगा ठंडे पानी से और उसके बाद खाना खाने वालों क्योंकि भूक जो है मुझे अब लगनी शुरू हो गई है लेकिन सबसे जादा मुझे दर्द हो रहा है अभी मेरे पैरों में घुटनों में ऐसा लग रहा है कि कहीं खड़े होके 10 मिनिट रोग जाओं और प राइड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है इसलिए क्योंकि पता नहीं कहीं से भी कोई भी घुचरा है कहीं से भी कोई भी आ रहा है तो वह आपको जो है इस चीज का बहुत जादा दिहान रखना बढ़ता है तो कि चलते हैं दीरे दीरे कि कहीं हेवी ट्राफिक है और कहीं ऐसा माइल्ड सा है लेकिन ट्राफिक है कि एक बंदा तो मेरे पीछे ही पड़ गया है कार लेकर पूछ रहा है तो हमारा यूटूब चैनल के आए अब भाई मैंने मैं सोच रहा हूं कि अभी तर में ट्राफिक में खड़े होके थोड़ी में सब्सक्राइब कर वाउंगा कि ले यूटूब चैनल सब्सक्राइब कर ले तो मैंने उसको इग्नोर वा रहा है वो कब से फॉलो करते आ रहा है बतलब एक छोटी ऑल्टो सी कार है वाइट कलर की और उसमें उसने जो है कम सक्कून में शहसाथ लोगें बच्चे बच्चे हैं और उनके मुम्मी पापा और में इको जो है मेरे पास में आके बार बार मुसे यह पूछ रहा था कि यह तुमारा यूटूब चैनल क्या है अब भाई ट्रैफिक में हूँ मैं इसा थोड़ी है कि उसको जो है गाबाई करोग के उसको जो है यूटूब चैनल बताओं और सब्सक्राइब करों तो मैंने इग्नोर मारा मैंने का भाई उसको लग रहा होगा बंदा बहुत रूड है यह लेकिन ऐसा नहीं है भाई ट्रैफिक में है अपनको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नही अब है अब एसे में ठकाओ पाऊ हूं है अब बस पांतस मेट की राइडिंग हाओ और है आज की उसके बाद जो है जो सोने वाला होना आज मजेदार सबसे पहले तो जा के एकदम नहाओंगा ठंडे पाने से और उसके बाद जब है उप लगी है तो बच खाना ओडर करके काना पीना खागे एक दम नहीं दूना तगडी वाली सच में आइम रेली डायाट तोड़े कि अग्याइब करने के बाद मैं नाकपुर आचुका हूं और कल का प्लान ये है कि कल हैदराबाद निकलूँगा यहां पर मैंने होटल में चेक इंड कर लिया सुबहा करीवन शार अच्छे साथ के करीब ताकि जो है क्योंकि आज के जासा लेट नहीं होना आज जो है मैं जवालपुर में ने फालतु दो घंटे वेस्ट कर दिये तो आज के सा लेट नहीं होना है, कल आपन को टाइम पे पहुचना है, मतलब सूरज ठलने के पहले, जो है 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 थराबाद पहुचना है See my babe, she is now resting, she really got tired today, she's gonna rest for the night and tomorrow morning, she'll be ready again to roar So, आज बहुत लंबी ट्रिप थी, आराउंड 4500 किलोमीटर क्योंकि जब मैं सोबर निकला था 11 बुझे, तो 10.30 के करीब तब मैंने सोचा था कि क्यों है, जबलपुर से बाइपस लेते हुए डारेक्ट नाखपूर पहुचूँँगूँगूँगूँगूँगूँगू अपर मैं आराउंड 5 घंटा बेस्ट कर दिया, जिसकी वज़य से मुझे इधर लेट हो गया था, आराउंड 6 बज गया और मेरा मानना ये रहता है कि जैसे ही शाम होती है, जैसे ही कम होती है, राइट नहीं कहाना चाहिए, क्योंकि मेरे असाब से थोड़ा से सेफ नहीं ल जबना ज़्यदा से जबना है, आप दिन में राइट करो, और मैं भी चाहता हूं कि मैं भी जो है दिन में राइट करों, 10.30 हो रहे हैं, और कल सोबा मुझे फिर निकलना है, कल सोबा में मार्निंग में जाऊंगा, साथ साड़े साथ के करीए, क्योंकि है, हैदर एक पुक्त के लिए भी रोखना पड़ेगा तो दिन में भाद टाइम लग जाएगा इसलिए जो है जाताम की जतने जल्दी से जल्दी निक निक लूँ और जतने जल्दी से जल्दी हो सके पहुंच हो so this is all for today and thank you so much for watching this let's meet tomorrow